नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMINATION 27 के यूट्यूब चैनल पर। RRB NTPC के एग्ज़ाम लगातार चल रहे हैं। आज 13 फरवरी को फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है। इसमें आए सभी क्वेश्चंस को कवर अप करेंगे। जीके जीएस करंट अफेयर से संबंधित सभी क्वेश्चंस को शत प्रतिशत सटीक एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चंस पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से जाने जाते हैं। इसका आंसर होगा जमनालाल बजाज। जमनालाल बजाज महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, वर्धमान महावीर तीर्थकर थे। ये थे चौबीसवें तीर्थकर थे। वर्धमान महावीर चौबीसवें तीर्थकर थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का प्रसिद्ध कार्बेट नेशनल पार्क निम्नलिखित में किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर होगा दोस्तों नैनीताल। जो उत्तराखंड का कार्बेट नेशनल पार्क है वो नैनीताल में स्थित है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चौरी चौरा कांड किस घटना से घटित हुई थी? चौरी चौरा कांड की घटना कब घटित हुई थी? सॉरी, चौरी चौरा कांड की घटना कब घटित हुई थी? इसका आंसर होगा दोस्तों वर्ष 1922। वर्ष 1922 में चौरी चौरा कांड की घटना घटित हुई थी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब आरंभ किया गया? महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन 5 अप्रैल 1930 को आरंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष किया गया? तो इसका उत्तर होगा वर्ष 1930 में प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब की? इसका उत्तर दोस्तों अठारह सौ संतानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किसने स्वराज शब्द का प्रयोग किया था? इसका उत्तर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती ने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस के किस अधिवेशन में की गई? तो इसका आंसर होगा दोस्तों लाहौर अधिवेशन। यह बहुत प्रसिद्ध अधिवेशन था। स्वराज की मांग की गई थी इसमें लाहौर अधिवेशन, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के लिए किस नस्ल का ऊँट श्रेष्ठ माना जाता है? तो इसका आंसर होगा बीकानेर। बीकानेर भार वाहन के लिए, भार वाहन के लिए किस नस्ल का ऊँट श्रेष्ठ माना जाता है? इसका आंसर है बीकानेर। यह बीकानेर ऊँट भार वाहन के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। नारी सौंदर्य किस शैली की प्रमुख विशेषता है? तो इसका उत्तर है किशनगढ़। किशनगढ़ शैली की विशेषता है नारी सौंदर्य। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने राजभाषाएं वर्णित है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों 22। भारतीय संविधान में बाईस, बाईस राजभाषा वर्णित है। इसे भी याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत आईएमपी है, लगातार रिपीट हो रहा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा से राजस्थान सटा हुआ नहीं है? किस राज्य की सीमा से राजस्थान सटा हुआ नहीं है? तो इसका आंसर है दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की सीमा से राजस्थान सटा हुआ नहीं है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। निम्न में से कौन सा त्यौहार तमिलनाडु राज्य से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों पोंगल। पोंगल जो है तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। सूरजकुंड मेला कहाँ आयोजित होता है? इसके ऑप्शन है सोनपुर, फरीदाबाद, अमृतसर और बीकानेर। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर जो होगा फरीदाबाद। जो सूरजकुंड मेला है वो फरीदाबाद में आयोजित होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस शताब्दी में प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई थी? बहुत ही बहुत ही ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन दोस्तों। इसका तो आंसर होगा पंद्रहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में जो है प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई थी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। गीता रहस्य नामक प्रसिद्ध पुस्तक की रचना किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, पंडित मदन मोहन मालवीय। तो इसका आंसर होगा दोस्तों option number C, Bal Gangadhar Tilak. Gita Rahasya नामक प्रसिद्ध पुस्तक बाल गंगाधर तिलक द्वारा रचना की गई थी।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। हुमायूं नामा हुमायूं नाम की रचना किसने की थी? हुमायूं नाम की रचना किसने की थी? तो इसका आंसर होगा गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम ने हुमायूं नाम नामा लिखा था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई? भारत तक समुद्री मार्ग की खोज है दोस्तों पुर्तगालियों द्वारा की गई थी। इसका आंसर होगा पुर्तगाली द्वारा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। तमिलनाडु में कहाँ पर तिरुपति की तर्ज पर भगवान वेंकटेश्वर का मंदिर बनाया गया? इसका आंसर होगा दोस्तों कन्याकुमारी। कन्याकुमारी में तिरुपति की तर्ज पर भगवान वेंकटेश का मंदिर बनाया गया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। मलेशिया में दिवाली के बाद हिंदुओं का दूसरा सबसे बड़ा पर्व कौन सा होता है? मलेशिया में दिवाली के बाद हिंदुओं का दूसरा सबसे बड़ा पर्व कौन सा होता है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों थाई पुसाम। थाई पुसाम जो है मलेशिया में दिवाली के बाद हिंदुओं का सबसे बड़ा त्यौहार होता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, इससे हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching.